Hello guys, welcome to Daily Current Capsule. This is Divyansh और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नवंबर मंथ के current affairs का दूसरा पार्ट। इससे पहले एक पार्ट ऑलरेडी आ चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके उसे देखिएगा। And without any further delay इस वीडियो को भी हम स्टार्ट करते हैं। Which country has become the new member of the International Solar Alliance? सबसे पहले इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में जानते हैं थोड़ा सा। ये हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का ब्रेन चाइल्ड कह सकते हैं इसे। इसे 2015 में बनाया था जब कोप 21 की मीटिंग हुई थी। उस दौरान india और फ्रांस ने मिलकर इसे बनाया था और इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे गुरुग्राम हरियाणा में। और अगर बात करें इसके नए मेंबर की तो एक साउथ अमेरिकन कंट्री है चिले, वो इसका नया मेंबर बना है और चिले की कैपिटल है सैंटियागो। वो चिले की तो सबसे बड़ी सिटी है ही, साथ ही पूरे साउथ अमेरिका में सबसे बड़ी सिटीज़ में उसका नाम होता है। Which Indian state has won the Global Responsible Tourism Award 2023? जहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात आती है तो मेरे ख्याल से एक ही नाम आना चाहिए, केरला का। सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल स्टेट है। सबसे पहले पेपरलेस हाई कोर्ट भी यहीं पर आया था। अपनी खुद की इंटरनेट सर्विस भी केरला ने ही शुरू की थी। अपना खुद का ओ टी टी प्लेटफॉर्म भी केरला ने बनाया था और रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म का अवार्ड भी इन्हें ही मिला है। तो केरला के सी एम है पिनरई विजयन, यहाँ के गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। ये भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थे अभी क्योंकि इनकी और सरकार की काफ़ी टेंशन चल रही है अभी। अभी हाल ही में केरला की सरकार ने अपने गवर्नर के खिलाफ यानी कि आरिफ मोहम्मद खान के खिलाफ एक रिट पिटीशन डाली थी हाई कोर्ट में, क्योंकि वो बिल्स को पास नहीं करते थे। कोई भी बिल अगर सरकार उन्हें पास करके देती थी साइन करने के लिए तो वो उसे साइन नहीं करते थे, एक एक दो दो साल तक ऐसे ही रखे रखते थे अपने पास, तो जिसकी कंप्लेन हाई कोर्ट में उनके खिलाफ की गई है। Who won the title of Women's Hockey Asian Championship Trophy? Hockey की जब बात आती है तो india के आगे कोई नहीं टिक पाता। इस बार की एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी india ने जीती है। और इसके अलावा जूनियर एशिया कप हुआ था जिसमें मेंस कैटेगरी में india जीता है और वुमेन्स कैटेगरी में भी india जीता है। इसके अलावा फाइव एस एशिया कप हुआ था। फाइव एस का मतलब है जिसमें पांच प्लेयर खेलते हैं एक टीम में, तो उसमें भी मेंस कैटेगरी में india जीता था और वुमेन्स कैटेगरी में भी india जीता था। इसके अलावा asian games में भी गोल्ड मेडल लेके आया था इंडियन मेंस टीम और वुमेन्स टीम में ब्रॉन्ज मेडल आया था asian games में। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा। हॉकी से रिलेटेड ज़्यादातर जो चैंपियनशिप हुई है उसमें india ही जीता है। Saima Wazed, the next regional director of W H O's South East Asia region, is from which country?
देखिए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक तो इसमें डब्ल्यू एच ओ की बात की गई है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसके हेडक्वार्टर्स हमें मिलते हैं जिनेवा स्विट्जरलैंड में। उसकी एक नई रीजनल डायरेक्टर बनाई गई है साउथ ईस्ट एशिया रीजन की। साउथ ईस्ट एशिया रीजन वो है जिसमें india और उसके आसपास के देश आते हैं। तो उस रीजन की रीजनल डायरेक्टर साइमा वाजेद को बनाया गया है, ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा, वो बिलोंग करती हैं बांग्लादेश को, और बांग्लादेश में भी जो वहाँ की प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना, उनकी बेटी हैं साइमा वाजेद, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अभी हाल ही में बांग्लादेश में चुनाव हुए थे जिसमें दोबारा से उन्हीं की सरकार जीती है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है याद रखना कि साइमा वाजेद जो बांग्लादेश से बिलोंग करती हैं, शेख हसीना की बेटी हैं, उन्हें डब्ल्यू एच ओ ने रीजनल डायरेक्टर बनाया है साउथ ईस्ट एशिया रीजन का। Which ship of the Indian Coast Guard has been decommission? अभी हाल ही में इंडियन कोस्ट गार्ड की एक शिप को डीकमीशन कर दिया गया है 27 साल सर्विस लेने के बाद, जिसका नाम है आई सी जी एस समर। साथ ही आपको इंडियन कोस्ट गार्ड के जो अभी करंट में डायरेक्टर जनरल हैं उनका नाम भी पता होना चाहिए, राकेश पाल। 1 फरवरी को मनाया जाता है इंडियन कोस्ट गार्ड का डे और इनका मोटो है वयम रक्षामः, we protect. Which country has announced its exit from China's Belt and Road project? एक टाइम पे ये प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा हवा में था और बहुत सारे देश पैसे के लालच में इसे ज्वाइन करना चाहते थे, लेकिन अब पिछले कुछ टाइम से देशों को पता चलने लगा है कि ये एक डेट ट्रैप है और चाइना उनकी ये ज़मीन हथियाना चाहता है उन्हें थोड़े बहुत पैसे देके। इसलिए धीरे धीरे करके कई सारे देशों ने इस प्रोजेक्ट को अब छोड़ना शुरू कर दिया है, जैसे कि फिलीपींस ने। फिलीपींस ने इस प्रोजेक्ट से अब एग्जिट कर दिया है। हाल ही में आपने सुना होगा कि इटली ने भी इसमें से एग्जिट कर दिया था। तो इन दोनों देशों के ही बहुत अच्छे रिलेशन हैं india के साथ और ये बहुत अच्छी बात है कि इन्होंने इस प्रोजेक्ट से एग्जिट कर दिया है। और फिलीपींस तो वैसे भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पहला देश है जिसने हमसे brahmos missile खरीदी है। और फिलीपींस की कैपिटल है मनीला, जहाँ पर आपको मिलेंगे हेडक्वार्टर्स ए डी बी के, यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक के। तो ये बात भी याद रखना। Which West Indian player has announced his retirement from international cricket? West Indies जो एक टाइम पे बहुत धांसू टीम हुआ करती थी और उन्होंने अपना नाम भी चेंज कर लिया, वेस्ट इंडीज़ का नाम अब हो गया है विंडीज़। अब उनके एक प्लेयर थे सुनील नारायण, जिन्हें आपने आईपीएल में भी देखा होगा कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से खेलते हुए। वो एक ऑलराउंडर थे। पहले यूजुअली वो स्पिन बॉलिंग करवाते थे, लेकिन बीच में वो बैटिंग भी करने लगे थे और ओपनिंग भी की थी उन्होंने कई मैचेस में। तो उन्होंने अब इंटरनेशनल cricket से रिटायरमेंट ले लिया है। Which country will host the 24th Asian Archery Championship in the year 2025? 2025 में 24th edition Asian archery championship का होस्ट करेगा बांग्लादेश। इससे पहले वाला जो एडिशन हुआ था वो होस्ट किया था बैंकॉक थाईलैंड ने, जिसमें india ने भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। 7 गोल्ड मेडल जीते थे india ने उस वाली एडिशन में, ट्वेंटी थर्ड एडिशन में, और इसका 24वां एडिशन बांग्लादेश होस्ट करेगा।
Which country has exited the Treaty of Conventional Armed Forces in Europe? Treaty of Conventional Armed Force जिसे 1990 में साइन किया गया था नेटो और वॉर्सो कंट्रीज़ के बीच में। 1990 में ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि कोल्ड वॉर जब ख़त्म होने वाली थी उस टाइम पर NATO countries, North Atlantic Treaty Organization, USA की सपोर्टिंग कंट्रीज़ और दूसरी तरफ वॉर्सो पैक्ट। वॉर्सो पैक्ट था यूएसएसआर की सपोर्टिंग कंट्रीज़, जिसे नेटो का राइवल पैक्ट भी बोला जाता है, वॉर्सो पैक्ट को, उनके बीच में साइन हुआ था। और अभी हाल ही में रशिया ने इसमें से एग्जिट कर दिया है और ऑब्वियसली करेगा भी, क्योंकि ऑलमोस्ट दो साल होने वाले हैं। फरवरी में 2024 में दो साल हो जाएंगे रशिया के इन्वेजन को यूक्रेन पे जो उसने किया हुआ है। तो याद रखना Treaty of Conventional Armed Forces, इसके बारे में पूछा जा सकता है, ये रशिया ने इसे एग्जिट किया है अभी। Who has become the chairman of Shri Somnath Trust for a tenure of 5 years? Shri Somnath Trust, ये सोमनाथ मंदिर का ट्रस्ट है जो आपको मिलेगा गुजरात के सौराष्ट्र में। तो इसके जो नए चेयरमैन हैं वो बनाया गया है pm modi को। वो पहले भी इसके चेयरमैन रह चुके हैं, लेकिन इससे पहले सिर्फ एक साल के लिए ही चेयरमैन बनाया जाता था, पर इस बार इन्हें पाँच साल के लिए चेयरमैन बनाया गया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। और इस मंदिर के बारे में आपको पता होगा कि पूरे भारत में शिव जी के बारह ज्योतिर्लिंग हैं, जिनमें से एक यहाँ पर भी है सोमनाथ टेम्पल में। और इसके ऊपर सत्रह बार अटैक किया था, अ, महमूद गजनी ने। आपको कई जगह तेरह बार लिखा हुआ भी मिलेगा, पर सत्रह बार अटैक हुआ था इसके ऊपर। और लास्ट जो इसे बनाया गया था वो बनाया था 1947 में, और ये 51 में बन के कंप्लीट हुआ था। इसे बनवाया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, और इसका जो इनाग्रेशन हुआ था वो उस टाइम के हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उन्होंने किया था। Who has become the first cricketer in the world cricket history to be timed out? Timed out ये एक नया cricket का रूल हमें पता चला है। ये बंद तो काफ़ी पहले ही किया था, लेकिन इसका पता हमें अब चला है जब एंजेलो मैथ्यूज पहली बार टाइम्ड आउट हुए थे। हुआ ये था कि वर्ल्ड कप का मैच चल रहा था, श्रीलंका वर्सेस बांग्लादेश। श्रीलंका की बैटिंग थी और एक विकेट होने के बाद दूसरे बैट्समैन के पास सिर्फ तीन मिनट का टाइम होता है कि वो आके स्ट्राइक ले। लेकिन जब एंजेलो मैथ्यूज आए तो उन्हें लगा कि उनके हेलमेट का स्ट्रैप ख़राब है, वो ठीक से बंद नहीं हो रहा, तो उन्होंने इशारा करके दूसरा हेलमेट मंगवाया। इतने में ही उनका तीन मिनट ख़त्म हो गए। लेकिन ऐसे नहीं है कि वो तीन मिनट का टाइम आउट होने के बाद अंपायर आपको आउट देगा, उसके लिए सामने वाली जो टीम थी उसे अपील करनी पड़ती है। और सामने बांग्लादेश थी, उन्होंने अपील करी और उन्हें एंजेलो मैथ्यूज़ का विकेट मिल गया था। ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल विकेट था जिसके बारे में काफ़ी न्यूज़ भी बनी थी और बहुत स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के बारे में भी काफ़ी बात हुई थी। तो याद रखना एंजेलो मैथ्यूज़ पहले क्रिकेटर बने हैं जो टाइम्ड आउट हुए थे।
Which state government has issued an order to implement Project Dolphin? ये ऑब्वियसली इसके नाम से पता चल रहा होगा कि ये डॉल्फिन से रिलेटेड प्रोजेक्ट है और इसमें उसकी कंजर्वेशन के लिए काम किया जाएगा। ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम थी जिसमें जो भी इसमें पैसा लगना था उसका 60% सेंट्रल गवर्नमेंट देती और 40% स्टेट गवर्नमेंट को बियर करना था। तो तमिलनाडु ने ये ऑर्डर इशू किए थे इसे इम्प्लीमेंट करने के। तमिलनाडु के सीएम हैं अभी एम के स्टालिन और यहाँ के गवर्नर हैं आर एन रवि। तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई, जिसे पहले मद्रास बोला जाता था, लेकिन 1996 के बाद उसका नाम चेंज करके चेन्नई रख दिया था। तो याद रखना प्रोजेक्ट डॉल्फिन तमिलनाडु में इंप्लीमेंट हुआ है। Which team has won the title of Syed Mushtaq Ali trophy? ये ट्रॉफी जो है बीसीसीआई ही उसे ऑर्गेनाइज करता है और इस साल पहली बार इस खिताब को जीता है पंजाब ने। इससे पहले 2022 में मुंबई ने इसे जीता था, लेकिन इस साल पहली बार पंजाब ने ये खिताब अपने नाम किया है। पंजाब के सीएम है भगवंत मान, वहाँ के गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और वहाँ की कैपिटल है चंडीगढ़। अच्छा, चंडीगढ़ के बारे में बहुत लोगों ने आपको बताया होगा कि पंजाब की कैपिटल भी चंडीगढ़ है, हरियाणा की कैपिटल भी चंडीगढ़ है। चंडीगढ़ एक सिटी भी है, एक डिस्ट्रिक्ट भी है और एक यूनियन टेरिटरी भी है। लेकिन क्या आपको ये पता है कि चंडीगढ़ का नाम चंडीगढ़ कैसे पड़ा? चंडीगढ़ के पास ही एक चंडी माता का मंदिर था जिसके नाम पर इस शहर का नाम रखा गया था चंडीगढ़। ठीक है, बाद में मत कहना पता ही नहीं। In which Indian city will two Australian universities be open? दो ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटीज india में खुलने वाली हैं गांधीनगर गुजरात में, जहां पर गिफ्ट सिटी बनेगी वहां पर। पहले तो आपको उन दोनों यूनिवर्सिटीज़ के नाम पता होने चाहिए, डाइकिन यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ वॉलोनगोंग। ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ अपने कैंपसेस यहाँ गिफ्ट सिटी में खोलेंगी, जहाँ पर जुलाई 2024 से एडमिशन्स चालू हो जाएंगे। साथ ही गिफ्ट सिटी की फुल फॉर्म क्या है? Gujarat international finance tech city, जो गुजरात की कैपिटल गांधीनगर में बनने वाली है। गुजरात के सीएम है भूपेंद्र भाई पटेल और यहाँ के गवर्नर हैं Acharya Devvrat. Which short range ballistic missile did India successfully test? India ने एक surface to surface short range missile Pralay का सफल परीक्षण किया था व्हीलर्स आइलैंड पे। उड़ीसा के कोस्ट पर ही एक आइलैंड है व्हीलर्स आइलैंड, जिसका नाम चेंज करके रख दिया था अब्दुल कलाम आइलैंड। इस मिसाइल को भी डीआरडीओ ने डेवलप किया है, ज़्यादातर वही करता है और जब भी उसे कोई मिसाइल का टेस्ट परीक्षण करना होता है तो वो इस आइलैंड पर ही करते हैं, अब्दुल कलाम आइलैंड पर। यहाँ से इन्होंने प्रलय का सफल परीक्षण किया था। ये मिसाइल शॉर्ट रेंज की है, साढ़े तीन सौ से पाँच सौ किलोमीटर तक की दूरी को ये कवर कर सकती है और पेलोड कैपेसिटी इसकी 500 से 1000 किलो तक की है। इसे डिप्लॉय किया जाएगा LAC, line of actual control, जो चाइना का बॉर्डर है वहाँ पर, और LOC, line of control, जो पाकिस्तान का बॉर्डर है वहाँ पर। उन दोनों जगह पर ही इसकी डिप्लॉयमेंट की जाएगी। तो Pralay missile surface to surface short range ballistic missile है।
With whom has APEDA A P E D A sign an agreement to promote the export of Indian agriculture products? APEDA यानी कि agriculture and processed food products export development authority. ये एक अथॉरिटी है जो आती है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर। इसके मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल। तो इसमें अपीडा ने ये एमओयू साइन किया है लुलु हाइपर मार्केट के साथ। ये काफ़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है यूएई की। इन्होंने india के एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स का एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए ये एमओयू साइन किया है। Which player has won the Paris Masters title in lawn tennis? Paris Masters 2023 ये जीता है नोवाक जोकोविक ने और ये इन्होंने सातवीं बार जीता है। इसके अलावा चार मेन ग्रैंड स्लैम्स होते हैं टेनिस में। सबसे पहला होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन जो जीता था नोवाक जोकोविक ने 2023 में। उसके बाद फ्रेंच ओपन, वो भी नोवाक जोकोविक ने जीता था। उसके बाद आता है विम्बलडन, वो जीता था कार्लोस एल्कराज ने। और सबसे लास्ट में आता था यूएस ओपन, वो जीता था नोवाक जोकोविक ने। तो पिछले साल इन चार में से तीन नोवाक जोकोविक ने ही जीते थे, खाली विम्बलडन जो था वो कार्लोस एल्कराज ने जीता था। और इस साल का भी इनमें से कोई हुआ नहीं है, अब शुरू होंगे तो देखा जाएगा। Which is the first port in the country to handle 16 million metric tons of cargo in a month? एक महीने के अंदर 16 million metric tons cargo handle करने वाला पहला ऐसा पोर्ट बन गया है मुंद्रा पोर्ट। ये आपको मिलेगा गुजरात में। ये india का पहला सबसे बड़ा प्राइवेट पोर्ट है जो अब adani group के अंडर है और ये सबसे बड़ा कार्गो पोर्ट भी है। तो याद रखना, मुंद्रा पोर्ट जो अब adani group हैंडल करता है उसने एक महीने में 16 million metric tons cargo handle किया है, जो अभी तक india में किसी भी पोर्ट ने नहीं किया था। Which batsman has equalled Sachin Tendulkar's centuries in ODI cricket? ODI cricket में सचिन की 49 सेंचुरीज थी और उस रिकॉर्ड को इक्वली नहीं किया है बल्कि ब्रेक कर दिया है virat kohli ने। उनकी टोटल 50 सेंचुरीज हो चुकी हैं ओडीआई में। अब टोटल कोहली की अभी 80 सेंचुरीज हैं, जिसमें 50 तो खाली ओडीआईज की हैं, एक है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की और 29 है टेस्ट मैच की। वहीं अगर सचिन से हम कंपेयर करें तो उनकी ओवरऑल 100 सेंचुरीज हैं और कोहली की अभी टोटल 80 हुई हैं, लेकिन उन्होंने sachin tendulkar का ओडीआई का रिकॉर्ड तोड़ दिया है 49 सेंचुरीज का। How much is the MRP of wheat flour fixed by the centre under Bharat brand? Bharat brand ये जो स्कीम थी ये सरकार ने फरवरी में शुरू करी थी। इसके अंडर 2000 रिटेल आउटलेट्स खोले गए थे और 800 मोबाइल वैन्स थी। मोबाइल वैन्स यानी कि ऐसी गाड़ी जो चलती फिरती दुकान हो, उसमें सारा सामान आपको मिलेगा। तो उसमें साढ़े उनतीस रुपये पर केजी के हिसाब से ये आटा उन्होंने देना शुरू किया था भारत ब्रांड का, लेकिन अब उसमें 2 रुपये की और कटौती कर दी है और अब ये साढ़े सत्ताईस रुपये किलो के हिसाब से भारत ब्रांड का आटा दिया जाता है।
Which is the first IIT to set up an international campus on the islands of Zanzibar in Tanzania? Tanzania एक अफ्रीकन कंट्री है और इसके पास एक छोटा सा आइलैंड है ज़ांजीबार के नाम से। वहाँ पर आईआईटी मद्रास अपना एक इंटरनेशनल कैंपस खोलने वाला है। तंजानिया की कैपिटल है दोदोमा, लेकिन ये दोदोमा में नहीं खुलेगा, एक अलग आइलैंड है ज़ांजीबार, वहाँ पे ये आईआईटी मद्रास अपना कैंपस खोलेगा। इसके अलावा आपने सुना होगा कि आईआईटी दिल्ली भी एक इंटरनेशनल कैंपस खोल रहा है यूएई में, तो वो भी याद रखना, वो भी इंपॉर्टेंट है। इसके साथ एक क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स आती हैं, 2024 की जो रैंकिंग्स आई हैं उसमें आईआईटी बॉम्बे ने पहली रैंक आई है उसकी इंडियन यूनिवर्सिटीज़ में। अगर ओवरऑल देखा जाए तो चाइना की पीकिंग यूनिवर्सिटी नंबर वन पे है, लेकिन अगर इंडियन यूनिवर्सिटीज़ की बात करते हैं तो आईआईटी बॉम्बे नंबर वन पे है उसमें। When is World Tsunami Awareness Day celebrated? Tsunami awareness day मनाया जाता है पाँच नवंबर को और इस साल इसकी थीम है fighting inequality for a resilient future. Fighting inequality for a resilient future, याद रखना। Which Indian chess player won the FIDE Women's Grand Swiss 2023 title? FIDE chess की एक गवर्निंग बॉडी है जिसके अंदर जो वुमेन्स ग्रैंड स्विस टाइटल था 2023 का, वो जीता है आर वैशाली ने। आर वैशाली बहन है आर प्रज्ञानंद की। ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी ब्रदर सिस्टर डुओ ने इतने बड़े लेवल पे जाके india को रिप्रेजेंट किया है चेस में, तो इनका नाम याद रखना R Vaishali. Who has been appointed as the Surveyor General of India by the central government? अभी india के नए सर्वेयर जनरल अपॉइंट हुए हैं हितेश कुमार मकवाना। इनका यानी सर्वेयर जनरल का काम होता है india में जो सर्वे होते हैं और जो मैप्स बनते हैं उनके ये इंचार्ज होते हैं। तो आपने देखा होगा जैसे अगर हम गूगल पे टाइप करते हैं मैप ऑफ india, तो उसमें दस में से आठ मैप इनकरेक्ट शो होते हैं। आपने ध्यान दिया होगा कभी तो आधी बार उसमें कश्मीर का टावा दिखा रखा होता है या फिर अक्साई चिन का टावा दिखा रखा होता है। दस में से दो या तीन मैप ही ऐसे होते हैं जो प्रॉपर india का पूरा मैप शो करते हैं। तो इन्हें बहुत काम करने की ज़रूरत है। इनके साथ ही india के लोगों को भी उसके मैप्स को लेके अवेयर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है कि india का प्रॉपर मैप होता कैसा है। तो कई बार वो गलत मैप यूज़ कर देते हैं जो कि आधी बार कटा हुआ रहता है। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, मैप की पूरी जानकारी भी रखना बहुत ज़रूरी है। तो इनका नाम याद रखना Hitesh Kumar Makwana, surveyor general of India जो बने हैं। Which city is the host of World Food India 2023? ये दूसरा एडिशन था वर्ल्ड फूड india का। इससे पहले 2017 में हुआ था ये, और अब जाके 2023 में हुआ है न्यू दिल्ली में। ये हुआ था भारत मंडपम में, और ये वही इवेंट है जहाँ पर लुलु हाइपर मार्केट के साथ अपीडा ने अपना वो एमओयू साइन किया है। तो याद रखना second edition World Food India का न्यू दिल्ली में हुआ था भारत मंडपम में।
ओके गाइस, तो आपके 25 क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। NOVEMBER CURRENT AFFAIRS का दूसरा पार्ट आपका तैयार है। इसके बाद दो पार्ट और आने हैं। इसके अलावा बेस्ट 500 की सीरीज़ भी चल रही है आपकी, अगर आपने वो नहीं देखी है तो जाके देखिए उसे। आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसमें, सारे स्टैटिक है, साथ में करंट भी मिक्स है थोड़ा बहुत उसमें। तो अच्छे से रिविजन करना इन वीडियोस का, मन लगा के पढ़ाई करना। And I will see you in the next class.